Welcome viewers, मैं हूं Anis Farooqui. प्रोग्राम आप देख रहे हैं Prime Time TAG TV पे देख रहे हैं और हम आपके सामने मौजूद हैं। आपकी फीडबैक, आपकी राय, आपकी कमेंट्स, आपकी इनपुट, इसका बहुत बहुत शुक्रिया जो हमें मिलती है। हम उस पर अपना प्रोग्राम बेस करते हैं और आप जो नीचे हमारे इसमें प्रोग्राम के लाइव उस पर कमेंट कर रहे होते हैं, इसका भी बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में पिछले दिनों बड़ी गूंज रही करतारपुर के हवाले से और सिखों को जिस तरह का वहाँ पे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई हैं उस पर बात हुई, दोनों तरफ के चैनल्स और नेटवर्क्स ने दिखाई। आ, लेकिन जो जनरल परसेप्शन है जो कि टीवी पे नहीं जाता, आज हम उस पर कुछ बात करेंगे। होता क्या है कि हमारे यहाँ दिखाया जा रहा है कि बज़ाहिर पंजाब का जो इलाक़ा है वो और भारतीय पंजाब का इलाक़ा है, इनके दरमियान बड़े बरादराना ताल्लुकात हैं और ये एक शायद आगे चल के किसी ग्रेटर प्लान का मंसूबा है और ये मोहब्बतें बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन क्या वाकई ग्राउंड पे ये सिचुएशन सही ऐसी ही है या नहीं? ये मैं आपको एक ले मैन लैंग्वेज में जो इस वक्त सोच चल रही है, जो एक नैरेटिव चल रहा है, जो कि एक माइंड सेट चल रहा है, उसकी बात कर रहा हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि है क्या, फिर उस पर वापस आएंगे और बात करेंगे।
ताजदार ख़त्म नबुव्वत। पाकिस्तान का मतलब क्या? ये सिखों की यूनिवर्सिटियां बनने के लिए नहीं बना और सिखों को राहदारियां देने के लिए नहीं बना और सिखों की गंदगी को मदीना पाक से तशबीह देने के लिए नहीं बना। हाँ, ये सिर्फ रसूलुल्लाह के दीन को तख्त पर बिठाने के लिए बना और अकलियतों को खुश करने के लिए, दीन का मजाक उड़ाने के लिए नहीं बना। जिसको बहुत ही सिखों से प्यार है ना, वो अमृतसर चला जाए, हाँ वहां जाए और वहां जाकर ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਹੱਥ ਪਾ ਕੇ ਗਾਣੇ ਗਾਏ, ਸਾਨੂੰ तो कोई परेशानी नहीं। ਜਿੱਧਰ दिल करे जिधर चला जाए, दीन हमेशा अपनी पावर से खड़ा है और ता सुबह क़यामत दीन ने अपनी पावर से खड़े रहना है। जिन लोगों को घमंड था ना दीन हमारी वजह से खड़ा है, मीनार पाकिस्तान में आपने आकर बता दिया दीन किसी की वजह से नहीं खड़ा, दीन रसूलुल्लाह की अजमत और शान के सदके अपनी पावर से खड़ा है।
पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह, खादिम रिजवी साहब ये कहते हुए दिखाई दिए और उन्होंने क्लियर कट, ये वो मैं आपको एक्सट्रीमिस्ट फैनेटिक सोच बता रहा हूँ जो कि रियली ग्राउंड पे पाकिस्तान में एग्जिस्ट करती है, इस्लामिक सोच जो कि पाकिस्तान में चल रही है, जहाँ पे किसी और के लिए कोई गुंजाइश नहीं है और ना आप ये समझें कि ये गुंजाइश आपके लिए। ताहिर असलम गोरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वेलकम करते हैं खादिम रिजवी साहब की वीडियो।
देखिए जी, खादिम रिजवी साहब कोई मामूली आदमी नहीं है, तहरीक लब्बैक पार्टी के सरबराह हैं।
जी। जी।
आपको याद होगा पिछले इलेक्शन में इनकी पार्टी ने हिस्सा लिया था और कराची से लाहौर तक करोड़ों वोट इन्होंने लिए हैं।
फैज़ाबाद में भी उन्होंने जी। जी। जी।
ये कोई मत हाँ अच्छा, अभी आप कह रहे थे कि ये जो जो मतलब एक बहुत एक्सट्रीमिस्ट है।
ये वही सोच और माइंडसेट और जनरल पब्लिक।
मैं समझता हूँ पाकिस्तान में ये वाली जो राय है ये अभी कोई एक्सट्रीमिस्ट राय नहीं है।
जी।
एक्सट्रीमिस्ट राय तो ताल तालिबान वाली, अलकायदा वाली, जैश मोहम्मद भी छोटे लोग हैं, आइसिस तक जाती है।
जी। जैश मोहम्मद, थोड़े मोहम्मद, ठीक ठीक है
ये बड़ी आम सी वहाँ पे परसेप्शन है जन्म।
जी, जनरल पब्लिक की बात हो रही है।
अब इसमें जो ख़तरनाक बात है वो ये है कि खादिम रिजवी कहते हैं कि ये जो करतारपुर की राहदारी है ये हमने कोई आ, सिखों के साथ प्यार की पींगें बढ़ाने के लिए नहीं करना, पाकिस्तान इस काम के लिए नहीं बना।
नहीं हम्म।
बड़ी गंदी लैंग्वेज वो इस्तेमाल करते हैं खादिम हुसैन, वो सिखों को कहते हैं कि इनकी जो गंदी हरकतें हैं, quote unquote, I am sorry to say, पाक धरती पे।
जी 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 हमारी पाक धरती पे, इस मदीने की रियासत पर,
अच्छा, मतलब ये अब वो कोई ये समझे कि ये कोई ऐसे ही चंद लोग हैं, ये पाकिस्तान की, ये सिर्फ पंजाब की नहीं, पूरे पाकिस्तान की गलियां कूचे एस माइंडसेट से भरे हुए हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
और ये पाकिस्तान के स्टैंडर्ड के मुताबिक कोई बहुत एक्सट्रीमिस्ट लोग भी नहीं हैं, ये बड़े वहाँ के नॉर्मल लोग हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, हमने इस वीडियो में अभी वो क्राउड नहीं दिखाया जो आगे सड़क पे जो ना लाखों लोग बैठे हुए थे।
ओहो, वो जो जज्बा है, वो जो एक म्यूज़िकल रिदम होता है उनका, वो उससे पता चलता है, वरना तो खादिम रिजवी।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
अच्छा, अब ये जो सूरत हाल है, ये सोचने वाली बात ये है कि हमारे जो सिख बहन भाई हैं उनके लिए मसले वाली बात यह है कि सिक्योर नहीं है, ठीक है ना।
जी। हाँ हाँ।
और मुझे ये पता है कि अक्सर सिख बरादरी को पता है, लेकिन ये कम से कम वीडियो आने के बाद मज़ीद साबित हो गया कि असल माइंडसेट क्या है।
जी। जी।
चूँकि करतारपुर की गुगली जो इमरान खान खेल रहे हैं या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट खेल रही है, उसका ये सिंपल सा मकसद नहीं है कि हम वाकई ही सिख बहन भाइयों को जगह देना चाहते हैं।
हम्म।
उनका मकसद,
लेकिन बात तो पॉजिटिव है।
पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने इस बार एक पॉजिटिव कदम उठाया नेगेटिव इंटेंशन के साथ।
अच्छा,
नेगेटिव इंटेंशन ये है कि हम सिख बरादरी के जज्बात को नहीं, पहले तो हम उनके इमोशंस को बाय कर लेते हैं, ठीक है, उनकी सिंपथीज बाय कर लेते हैं, ठीक है ना जी।
इंस्टिगेट करेंगे उसको, ठीक है, रिलीजियस ग्राउंड पे। हम्म।
और उनकी सिंपथीज, उनके इमोशंस के बेस पर इंडिया के ख़िलाफ़ जज्बात हवा देंगे।
हम्म। हम्म। जी।
इंडिया की जो इस वक्त की सरकार है, मोदी सरकार, जो दूसरी हुकूमत उन्होंने बनाई, वो सिखों के बहुत हामी लोग हैं।
हम्म।
उनके रिकॉर्ड में, बीजेपी के रिकॉर्ड में कभी भी कोई ऐसी बात नहीं जिसमें सिख बहन भाइयों के लिए कभी भी नफ़रत का इजहार रहा हो।
नहीं नहीं, वो तो सेकुलर इंडिया की बात करते हैं।
अच्छा, ये उन हाँ नहीं, सेकुलर इंडिया से भी हट के वो मतलब सिख सिख बरादरी को वो जो आ, एक ग्रेटर इंडिया का वो एक पार्ट एंड पार्सल समझते हैं।
और सारी सारी लोगों को मिल सर जब वो मुसलमानों के साथ इतना अच्छा सलूक करते हैं तो फिर सिख और ये मुसलमान और ये सब पार्ट ऑफ इंडिया है।
वो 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 भी पार्ट एंड पार्सल समझते हैं, ठीक है ना। जो मतलब एक आयरॉनिक जो है एनालिसिस वो ये है कि सिख बरादरी का वो जो खालिस्तान का एलिमेंट पाकिस्तान इंस्टिगेट किया था 79 से 91 तक, उस बीच में अगर सिख बरादरी का कोई प्रॉब्लम हुआ या तो अपने ही सिख बहन भाइयों के साथ हुआ या फिर कांग्रेस के साथ हुआ था।
जी। आपस में हाँ हाँ। जी जी।
लेकिन यहाँ पे कनाडा में रहने वाले, अमेरिका में रहने वाले, लंदन में, वेस्टर्न वर्ल्ड में सिख जो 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 थोड़े से एंटाई इंडिया जज्बात रखते हैं या जो खालिस्तानी एलिमेंट्स के साथ जुड़े हुए हैं, वो ये खादिम रिजवी का वीडियो देखें, उनको आइडिया होगा कि ये खादिम रिजवी का जो जो माइंड सेट है ये आम माइंड सेट है वहाँ पे।
लंदन में, हम्म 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 जी। जी। This is the Pakistan.
This unfortunately this is the majority of Pakistan, ठीक है ना जी।
जी जी जी।
अब जो एस्टेब्लिशमेंट कह रही है, जो इमरान खान कह रहे हैं, वो आप वो बज़ाहिर तो कह रहे हैं कि हम आपके साथ हैं, सिखों के मजहबी जज्बात के साथ हैं, लेकिन इन फैक्ट वो अपना मकसद पूरा कर रहे हैं कि भाई इस करतारपुर की मदद से सिखों का मतलब बेतहाशा पैसा पाकिस्तान आए।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल। जी।
हमने बहुत सारी खबरों में सुना कि इंग्लैंड से मिलियंस एंड मिलियंस पाउंड गए हैं।
जी। कोई एक 500 मिलियन की फिगर भी आई थी।
इसी तरह कुछ रफ रफ बताया जाता है, खर्चा तो इस इस राहदारी को सारा वो क्लीन करने में मेरा लिए बीस से तेईस मिलियन पाउंड का है, ठीक है ना।
500 मिलियन पाउंड तामीर पे जो आया होगा। हम्म ठीक है।
ये कोई बहुत मतलब इसमें सिर्फ अक्ल चाहिए थी।
हम्म जी।
ये मैं दाद देता हूँ कि पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट ने, हुकूमत ने अक्ल बरतते हुए उसको बड़ा अच्छा साफ़ सुथरा बना दिया, लेकिन वो कामयाब हो गए चूँकि ऑफ कोर्स वो सिखों की इतनी काबिल एहतराम जगह है, वो तो अपना तन मन धन हर चीज़ कुर्बान कर देंगे।
हम्म हाँ हाँ। मक्का है उनका। हम्म हम्म
अच्छा, वो तो बेचारे कर रहे हैं,
वो अपनी गुड इंटेंशन में कर रहे हैं ना, नेक नियति।
ऑफ कोर्स उनकी तो गुड उनकी तो गुड इंटेंशन हज़रत बाबा गुरु नानक द ग्रेट के साथ है ना, ठीक है ना जी, और अपने अंदर के जो जज्बे के साथ है।
बिल्कुल।
लेकिन ये तो है तस्वीर का उनका अपना रुख, उसमें तो वो ऑनेस्ट है, मगर तस्वीर का जो दूसरा रुख है वो दो है, तस्वीर के दो रुख हैं।
हम्म हम्म हम्म
एक तरफ तो एस्टेब्लिशमेंट खुद इस बारे में गुगली खेल रही है और दूसरी तरफ जो ग्राउंड पे बैठा हुआ माइंडसेट है वो क्लियर है कि हम कोट अनकोट वो वो माइंडसेट कहता है कि हम कोट अनकोट सिखों के गंद, वो ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं।
जी बिल्कुल। जी। अच्छा, ये इसमें ये तो गोरा साहब, ये तो वो सोच है जो सामने आ गई।
Unbelievable, this is hatred, full of hatred language. जी
असल में जो ग्राउंड रियलिटी है, जो शहरों में, बाज़ारों में, गलियों में, कूचों में, मस्जिदों में, मदरसों में, वहाँ पे तो वहाँ इनकी जगह ही नहीं है।
वो यही जगह है जो खादम रिजवी कह रहे हैं, वो यही बात है जगह है।
उन वहाँ पे इनकी जगह ही नहीं है कि कोई ये सोच ले कि वो करतारपुर से एक इंच भी बाहर अगर निकले तो उनके साथ क्या होना है।
हाँ।
वो मोहब्बत के दावे सारे धरे के धरे रह जाने। और ये वो नफ़रत वाली सोच है जो कि इवन ये कि अपने मुसलमानों के एक ख़ास फ़िरक़े को, एक सेक्ट को, एक मसलक को भी उतना ही गंदा समझते हैं।
एब्सोल्युटली।
तो ये तो सिख है। तो ये आंखें खोल देने वाली एक ऐसी सोच आपने आज हमने अपने नाज़रीन से शेयर की है कि जो पाकिस्तान की एक मेजॉरिटी दिखाती है कि ए, मेरे सिख लोगों, तुम ये पॉलिटिकल गेम अपनी जगह पे, ग्राउंड पे इधर ना आना, यही है ना।
हाँ जी जी यही है। और मतलब इन द लॉन्ग रन जो परसेप्शन, अच्छा हम अक्सर सुनते हैं सिख बहन भाई जो कहते हैं कहते हैं हम लाहौर गए हैं, बड़ा स्वागत होता है, ठीक है, आ, या पंजाब में या कहीं जाते हैं, अच्छा बज़ाहिर तो वो ठीक होता है कि वो उनको, लेकिन वो क्या होता है कि मुझे मुझे अंदाज़ा है कि अनारकली में जब कोई सिख बहन भाई फिर रहे होंगे तो वो पाकिस्तान में तो अब रहते नहीं हैं सिख, आलमोस्ट बहुत कम है, बहुत कम है, ठीक है, तो पहचान में आते हैं, तो वो फिल्में विल्में देखी होती हैं पाकिस्तान, तो वो फिर सरदार जी चूँकि पंजाबी हैं, वो भी पंजाबी हैं, सरदार जी की हाल जे जी, आओ जी आओ जी तुम कुछ खुआइए।
हम्म। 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 ज़ाहिर ज़ाहिर तो वो एक फ़ौरन पहचान में आ जाता है। हम्म। हम्म। हाँ हाँ। जी।
अच्छा, इससे वो हमारे सरदार बहन भाई समझते हैं शायद उनका स्वागत हो रहा है।
जी।
अच्छा, वो जो आम जनता है वो बस वैसे ही उनको ना जैसे जैसे होते हैं ना कि ये डिफरेंट है, ठीक है ना, फिल्मों में देखते हैं हम उनको, ठीक है ना, हाँ फॉरनर, वो वो नहीं, फॉरनर भी वो वाले जो उनकी ज़ुबान भी बोलते हैं, फॉरनर भी वो वाले जो उनके कल्चर के भी करीब हैं, तो वो इसलिए वो ज़रा होता है।
हाँ। हम्म। बिल्कुल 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 कोई फॉरेनर आ गया। जी जी। हाँ हाँ।
लेकिन यही हमारे बहन भाई जो है ना सिख, वो होटलों में रह लेंगे, यूनिवर्सिटियों में रह लेंगे तो वो ठीक है दो चार दिन, ज़रा उस समाज में ज़रा साथ मोहल्ले में कहीं घर लेकर रह कर दिखाएं, ये है मसला।
हम्म। जी। जी जी।
वो कहीं भाटी के अंदर या इवन गुलबर्ग के अंदर घर, अपना ज़ाती घर लेकर रह कर दिखाएं।
हम्म। हाँ। जी।
जो पाकिस्तान में सिख बसते हैं वो बेचारे कन्फाइंड है बड़ी ख़ास महदूद इलाकों में, या तो ननकाना साहब में कुछ फैमिलीज रहती हैं, पेशावर से बहुत सारी फैमिलीज निकल गई, वो टोनी सिंह हुआ करते थे, उन्होंने तो तौबा तौबा करके वहाँ से निकले, ठीक है ना।
जी जी। बिल्कुल। जी। जी। <laughs> वो इमरान खान के भी एक वो जो वजीर थे वो भी गए।
अच्छा हाँ, तो वो, वो ये जो चंद सिख पॉकेट जो पाकिस्तान में रह रही हैं, वो हाँ वो जो रह रही हैं वो अपने ख़ास पॉकेट्स में रह रही हैं।
हम्म। यानी कि गुंजाइश नहीं है।
मैं ये बात कर रहा हूँ कि ये जो भारत से अब जा रहे हैं ना, से या कनाडा से या अमेरिका से, अगर मैं इनको ये खौफनाक टेस्ट देता हूँ कि ज़रा एक अलग से अनारकली के अंदर जहाँ उनका स्वागत होता रहा चलते हुए, वहाँ एक अपार्टमेंट लेके इंडिपेंडेंट लाइफ गुजार के दिखाएं।
फींगे जो पड़ रहे हैं। हाँ हाँ। हम्म। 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 हाँ।
ये है चैलेंज, ठीक है ना जी?
जी जी। मतलब ऐसा नहीं हो रहा कि घुल मिल के कल को रहना शुरू हो जाएंगे, कारोबार होना शुरू हो जाएंगे।
अरे मेरे कुछ सिख दोस्तों ने कहा जी अच्छी जी लाहौर गए तो मॉडल टाउन रहे। मैंने कहा मॉडल टाउन आप रहे थे फलां चौधरी साहब के घर में, आप रहे थे फलां जो कनाडा में आपके दोस्त हैं या अमेरिका में जो आपके दोस्त हैं, ज़रा मॉडल टाउन में ही, लाहौर में ही जो ज़रा पौश इलाका है, वहाँ पर आप इंडिपेंडेंट को अनेक्सी या घर लेके किराए पे या ख़रीद के ज़रा रह कर दिखाएं।
जी जी। जी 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 जी। जी। हाँ। हम्म। ये शाम को सड़क पे एक चहलकदमी कर हाँ।
हाँ वो दिखाएं मुझे जो आप कनाडा में फिरते हैं, जो मैं भी फिरता हूँ, आप भी फिरते हैं, सिख भी फिरते हैं, पूरी दुनिया के जो लोग यहाँ पे आके सेटल सब फिरते हैं, किसी को कोई ख़तरा नहीं होता।
हाँ। हम्म। सब मिलते हैं। जी।
ज़रा पाकिस्तान में आप ज़रा रह के दिखाएं तो फिर मैं पूछता हूँ कि ये जो प्यार की पींगें हैं ये कहाँ तक जाती हैं आके आपके?
जी। हाँ। तो यानी कि very clearly there is no room for Sikhs in Pakistan, absolutely, क्योंकि वहाँ पे मुसलमानों के लिए जगह नहीं है तो सिखों के लिए कहाँ से जगह नहीं होगी।
Absolutely sadly there is no, ठीक है ना, ठीक है नहीं, मुसलमानों के लिए वो अपने अपने फ़िरके के लिए है, दूसरे फ़िरके के लिए भी है, लेकिन एटलीस्ट वो मुसलमान हैं, एक दूसरे को जानते हैं how to handle and tackle.
हाँ। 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 बहस नहीं करते लेकिन हाँ हाँ ये तो पहचाने जाएंगे।
हाँ, लेकिन आप पाकिस्तान में आप पेशावर से मतलब खैबर से, जैसे कहते हैं ना, खैबर से कराची तक रह कर दिखाएं, वो जो वहाँ पे पाकिस्तानी सिख रह रहे हैं वो अब चूँकि एक अरसे दराज की वजह से रहते हुए तमाम मुश्किलात के बावजूद बहुत सारे लोग निकल चुके हैं, रहते हुए वो अपनी अपनी पॉकेट्स बनाई हुई हैं।
जी। हम्म।
मैं दावे से कहता हूँ कि अगर कनाडा से, अमेरिका से, भारत से कोई सिख उन्हीं पॉकेट्स में भी जाकर रहना चाहेंगे ना, तो वो वो जो रहने वाले सिख्स हैं पहले वाले, उनके लिए भी दिक्कत पैदा हो जाएगी।
नहीं रह सकते। तो क्या मैसेज है सिखों के लिए इसमें?
उनके लिए यही मैसेज है कि वो इस सारे खेल को एहतियात से समझें।
समझे? हाँ, क्योंकि इसी समझने की ज़रूरत है, सारा गेम ही यही है।
गेम यही भाई, जाएं करतारपुर जाएं, प्रणाम करें, आ जाएं, ठीक है।
हम्म।
आप सड़कों पे जाएंगे फिरेंगे, आपको सरदार जी की हाल जे, वो सब सलाम दुआ चलती रहेगी।
हम्म।
That does not mean that you have a normal life room there.
hmm. All is good. हम्म हम्म।
और ये जो माइंडसेट खादिम रिज़वी बता रहे हैं ना, ये है। इसके साथ साथ अनीस भाई शायद आप अगला वीडियो दिखाएंगे, मैं उस पर थोड़ी सी एक बात करना चाहता हूँ, एक और माइंडसेट आएगा साथ।
असल में जो मैं ये आप हम और आप जो बात कर रहे हैं ना, तो जो हमारे व्यूअर्स हैं वो ये सोच रहे होंगे कि ये आज ये बात कर क्यों रहे हैं, इनको ज़रूर इन, इनकी ਲੋੜ ਪਈ है।
अनीस जी खादिम रिज़वी का वीडियो सामने आया ना, इसलिए जरूरत पड़ी है
हाँ, लेकिन ये वीडियो आया, लेकिन उसके बाद वो कहेंगे नहीं जी ऐसी बात नहीं है, हम तो मोहब्बतें बढ़ाने के लिए जा रहे हैं, हमने कौन सा इस्तेमाल हो जाना है।
या
लेकिन उसके पीछे जो इल इन्वेंटेड इंटेंशन है, जो एक एक जिसे कहना चाहिए कि एक ऐसा मंसूबा है, एक ऐसा ख़तरनाक मंसूबा है कि वो जो है उसकी असल जड़ है और हम उसको भी हाईलाइट करना चाहते हैं।
बिल्कुल
तो अगर आप इजाज़त दें तो मैं इसी का एक डिफरेंट पहलू दिखाता हूँ।
या या बिल्कुल ठीक।
एक one side of the coin, now let's see the other side of the coin, and these are both coins for the attention of my Sikh fellows.
मैं यहाँ पे इजाफा करना चाहूँगा कि वो वीडियो हमने पहले देखा हुआ है, उसमें जो कॉइन है जो भी आप दिखाने जा रहे हैं वो भी असल में पहले कॉइन का ही हिस्सा है।
जी हाँ,
यानी जो हमने पीछे बात की कि भाई वो जो गुगली है
उसके पीछे हकीकत जो है वो खुल के सामने
हाँ वो वो जो गुगली है वो ये है कि हाँ जी आ जाएं जी, सिख हमारे साथ आ जाएं, क्योंकि हमारा मेन एजेंडा ये है उनको साथ मिला के हमने भारत को कमज़ोर करना है।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ, तो देख लेते हैं ना क्या Let's see.
ये कंटेंशन।
देखें जी, चौदह करोड़ सिख हैं जी, एक करोड़ कश्मीरी हैं जी, और तीस करोड़ वहां पे इंडिया में मुसलमान हैं। अब पंद्रह वो हो गए हैं और तीस ये हो गए हैं, पैंतालीस हजार मुसलमान हो गए हैं, पैंतालीस करोड़ मुसलमान हो गए हैं।
करोड़
अगर सिख भी हमारे साथ, भाई हमारे साथ होंगे इंशाअल्लाह ताला। उन्हें हमने इज्जत दी है, उन्हें हमें अपने सर पे बिठाया है, उन्हें इमरान खान ने इज्जत दी है, पाकिस्तान ने उन्हें इज्जत दी है, जनरल बाजवा ने उन्हें इज्जत दी है, पाक फौज ने उनका एहतराम किया है जी। इंशाअल्लाह ताला वो अब जंग में हमारे साथ होंगे। मोदी को अब सबक सिखाने का टाइम आ गया। इंशाअल्लाह ताला पैंतालीस करोड़ वहां होंगे और बीस करोड़ अवाम यहाँ है। मोदी अब तेरी खैर नहीं, इंशाअल्लाह ताला हिंदुओं का नाम और निशान मिट जाएगा दुनिया से। ये बहुत बड़ा कारनामा है जी बाजवा का, ये बहुत बड़ा कारनामा है इमरान खान का, ये किसी की सोच में भी नहीं था। याद रखें।
तो जहाँ इसमें मैसेज है मेरे सिख फेलोज ब्रदर्स के लिए और हिंदू भाइयों के लिए भी जो ये वीडियो देख रहे हैं कि ये इरादे क्या हैं, ये बाजवा साहब की वाह क्यों हो रही है, इनकी एक्सटेंशन इतनी ज़रूरी क्यों हो गई है कि जनरल बिपिन रावत तो अपने टाइम पे जा रहे हैं, जनरल बाजवा अपने टाइम पे नहीं जा रहे। गोरा साहब
देखिए जी, वो तो खैर पाकिस्तान में ये हमेशा से एक्सटेंशन का मसला होता है, भारत में तो ये तो कभी डिबेट भी नहीं होती।
नहीं होती।
लेकिन इस वीडियो पे प्रीसाइजली जो बात करी, जो अब देखा, ये असल में पहले वीडियो वाली जो माइंड सेट है ना, इनफैक्ट ये वही उसकी ही कंटिन्यूशन है।
हम्म ठीक है,
ठीक है ना जी, ये अपरेंटली डिफरेंट है।
हम्म
उसमें कहा गया कि हमें सिख नहीं चाहिए, इसमें कहा जा रहा है कि हमें सिख चाहिए क्योंकि हम भारत के ख़िलाफ़, हिंदुओं के ख़िलाफ़, मोदी के ख़िलाफ़ जाएंगे।
हाँ। हम्म मोदी के ख़िलाफ़, हाँ। हम्म हम्म
ये सोचे बगैर कि जो सिख धर्म है वो भी हिंदू धर्म से ही निकला हुआ है, उसकी भी इतनी सिमिलैरिटीज़ हैं, मतलब सिखिज़म अलग, मतलब अलग हो जाने, सिखिज़म एक अलग चीज़ नज़र आने के बावजूद वो हिंदू धर्म के साथ ही, सनातन के साथ ही जुड़ा हुआ है।
जी जी बिल्कुल, जड़ों जड़ों में है वो तो। जुड़ा हम्म हम्म
अच्छा, अब ये तो इनका इनका एक अपना ईविल माइंड है ना कि ये अपने तौर पर इन्होंने तय किया कि हम ये करेंगे वो करेंगे, ना उनको एग्जैक्ट नंबर्स का पता है कि कितने वो चौदह करोड़ हैं, वो ये ठीक है ना जी।
हम ये करेंगे, हम ये करेंगे। हम्म और उसमें उन्होंने मुसलमानों को भी शामिल कर लिया, उनको ये नहीं पता कि उधर का मुसलमान तो फिक्र ही नहीं है उसको कि what is पाकिस्तान।
हाँ, वो नहीं, उस वो, वो उधर का जो भारत का मुसलमान है वो ये कहता है कि भाई हम तौबा की है पाकिस्तान के बनने पे, मैं अभी होकर आया हूँ, तो वो अभी भी सुना, मतलब ना भी होके आए तो आपको पता ही होता है।
हम्म हम्म जी जी
कि जो जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं। तो अब ये जो सूरत हाल है वो वही खदशा है कि यानी सिंपथीज बाय करने वाला है।
हम्म।
इस सेकंड वीडियो में वो जो Cleric कह रहा है, मौलवी कह रहा है, वो सिंपथीज जैसे बाय कर रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म। अगर आप इजाज़त दें तो एक दफ़ा और देखना चाहूँगा मैं वीडियो, क्योंकि उसमें जो मैसेज आ रहा है ना वो वो बड़ा ख़तरनाक है और ये ये इसका एसेंस है, इस पूरी एक्टिविटी का करतारपुर से जुड़ा हुआ है।
जी।
ये एसेंस है जो कि एक तरह का हमारा मैसेज जा रहा है, अवाम क्या कह रही है और सरकार के क्या इरादे हैं। अगर इजाज़त दें
जी बिल्कुल बिल्कुल।
देखें जी, चौदह करोड़ सिख हैं जी, एक करोड़ कश्मीरी हैं जी, और तीस करोड़ वहां पे इंडिया में मुसलमान हैं। अब पंद्रह वो हो गए हैं और तीस ये हो गए हैं, पैंतालीस हजार मुसलमान हो गए हैं, पैंतालीस करोड़ मुसलमान हो गए हैं।
करोड़।
अगर सिख भी हमारे साथ, भाई हमारे साथ होंगे इंशाअल्लाह ताला। उन्हें हमने इज्जत दी है, उन्हें हमें अपने सर पे बिठाया है, उन्हें इमरान खान ने इज्जत दी है, पाकिस्तान ने उन्हें इज्जत दी है, जनरल बाजवा ने उन्हें इज्जत दी है, पाक फौज ने उनका एहतराम किया है जी। इंशाअल्लाह ताला वो अब जंग में हमारे साथ होंगे। मोदी को अब सबक सिखाने का टाइम आ गया। इंशाअल्लाह ताला पैंतालीस करोड़ वहां होंगे और बीस करोड़ अवाम यहाँ है। मोदी अब तेरी खैर नहीं, इंशाअल्लाह ताला हिंदुओं का नाम और निशान मिट जाएगा दुनिया से। ये बहुत बड़ा कारनामा है जी बाजवा का, ये बहुत बड़ा कारनामा है इमरान खान का, ये किसी की सोच में भी नहीं था। याद रखें।
ना हिंदू साथ देंगे, ना सिख साथ देंगे, और सबसे बड़ी बात ये ना मुसलमान साथ देंगे। तो पता नहीं आप ये किस हवाओं में रहते हैं कि हिंदुओं का नाम और निशान मिटा देंगे। और क्यों मिटा देंगे भाई? उन्होंने आपका नाम और निशान तो नहीं मिटाया ना, आपने तो अपने आप को खुद ही तोड़ फोड़ के कभी एक पाकिस्तान तोड़ा, कभी एक बलूचिस्तान तोड़ने के चक्कर में, कभी सिंधु देश की बात हो रही है। तो ये जो नाम और निशान मिटा देना, जंग कर देना, गज़वे कर देना, ये सोच आप देख रहे हैं जैसे कि खादिम रिजवी कोई आम आदमी नहीं है, ऐसे ही ये सोच और ये मौलवी साहब और इस तरह के कितने लाखों आम आदमी नहीं है।
देखिए जी, आ, मैं ये वीडियो भी हमने दो दूसरी बार देखा, पहला वीडियो भी देखा, यही माइंडसेट है बहुत ज़्यादा ग्राउंड रियलिटी के साथ, ठीक है ना जी।
ग्राउंड रियलिटी।
और मैं अब आपने अपनी फरमाइश पे ये दूसरा वीडियो दू, दूसरी बार चलाया, बिल्कुल बहुत अच्छा किया। मेरी फरमाइश होगी कि पहला वीडियो भी एक बार हम चलाएं दोबारा।
हम्म। अच्छा, पहला वीडियो में बड़ा मतलब ये जो खादिम रिजवी है, अगर इसको थोड़ा दो मिनट हम इस पर एक सेकंड बात कर लें कि खादिम रिजवी ये वो आदमी है कि जिसके पीछे पूरी इस्टेब्लिशमेंट खड़ी है, यानी कि जो इस वक्त के मौजूदा जनरल फैज़ हैं आईएसआई के, उन्होंने इनसे इस्लामाबाद की कैपिटल में जो जगह है वहाँ पे इसे धरना करवाया था, उसको सपोर्ट किया था, यानी कि हमारी पूरी आईएसआई इसके पीछे खड़ी हुई है।
जी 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 हाँ हाँ ऐसा ही हुआ। और धरने के ख़त्म होने के लिए उन्होंने हज़ार हज़ार पता नहीं रुपयों के या व्हाटएवर लफाफों में डाल के वो दिए थे और वो वीडियो मौजूद हैं।
हाँ, पैसे दिए थे। नॉट ओनली दैट, पॉइंट ये है कि इस ये ये अकेला खादिम रिजवी नहीं है, इसके पीछे पूरी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है।
ओह।
वो जो हम नजम सेठी इस्तेमाल करते हैं मिल्टेब्लिशमेंट, और हम और आप कहते हैं माइंड टैब्लिशमेंट, ये एक ऐसी माइंड टैब्लिशमेंट है, ये एक माइंड सेट है।
हाँ। माइंड टैब्लिशमेंट है, माइंड सेट है।
खादिम रिजवी को हल्का ना लें क्योंकि इसके पीछे जनरल फैज़ हैं। ये जनरल फैज़ का एक और नया चेहरा है।
अच्छा, खादिम रिजवी का सिर्फ मामला नहीं है अनीस भाई, मैं इसमें थोड़ा शामिल करता हूँ। इस जैसे जितने ग्रोह हैं वहाँ पे उन सब का माइंड सेट जो आप कह रहे हैं ना, माइंड टैब्लिशमेंट, वो सेम है।
हम्म, हम्म। ये असल में गुरु साहब ये कोई ऑर्गेनाइज नहीं है, ये कोई ऑर्गेनाइज मूवमेंट नहीं है कि हम कह दें कि ये एक आदमी तहरीक लेके चल रहा है। ये टुकड़े टुकड़े, जगह जगह, गली गली, मोहल्ले मोहल्ले, मस्जिद मस्जिद बिखरे पड़े हैं और सोच वही है।
एब्सोल्युटली।
Let's watch this video.
ताजदार खत्म नबुव्वत, पाकिस्तान का मतलब क्या? ये सिखों की यूनिवर्सिटियां बनने के लिए नहीं बना और सिखों को राहदारियां देने के लिए नहीं बना और सिखों की गंदगी को मदीना पाक से तशबीह देने के लिए नहीं बना। हाँ, ये सिर्फ रसूलुल्लाह के दीन को तख्त पर बिठाने के लिए बना और अकलियतों को खुश करने के लिए, दीन का मजाक उड़ाने के लिए नहीं बना। जिसको बहुत ही सिखों से प्यार है ना, वो अमृतसर चला जाए, हाँ वहां जाए और वहां जाकर ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਹੱਥ ਪਾ ਕੇ ਗਾਣੇ ਗਾਏ, ਸਾਨੂੰ तो कोई परेशानी नहीं, जिधर दिल करे जिधर चला जाए। दीन हमेशा अपनी पावर से खड़ा है और ता सुबह क़यामत दीन ने अपनी पावर से खड़े रहना है। जिन लोगों को घमंड था ना दीन हमारी वजह से खड़ा है, मीनार पाकिस्तान में आपने आकर बता दिया दीन किसी की वजह से नहीं खड़ा, दीन रसूलुल्लाह की अजमत और शान के सदके अपनी पावर से खड़ा है।
लाहौर के मीनार पाकिस्तान पे लाखों लोगों के सामने ये आदमी जो बात कर रहा है, ये मैसेज मेरे सिख भाइयों आप गौर से देखिए, इस प्रोग्राम को रिवाइंड कर करके देखिए और समझिए कि असल हकीकत क्या है। ये कोई हम एग्जैजरेट करके, बढ़ा चढ़ा के, शोर मचा के आपको कोई बात ऐसी समझाने की कोशिश नहीं कर रहे जो समझ में नहीं आनी चाहिए। ये बिल्कुल क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है कि इसके पीछे कौन है, क्या इरादे हैं, उनकी, उनके दिल में आपके लिए असल में क्या है। ये वो वीडियो थी। और जो दूसरी वीडियो है कि उस असल के पीछे हकीकत क्या है, इरादे क्या हैं गोरा साहब? ये एक बड़ी ही आयरॉनिक और सिचुएशन गंभीर और ख़तरनाक और घटिया सिचुएशन है जिस पे मुझे भी शर्मिंदगी हो रही है।
ऐसा ही है अनीस भाई, जैसे हम अपने व्यूअर्स को वीडियो बार बार दिखा रहे हैं, इसी तरह मैं ये एक बात बार बार कर रहा हूँ कि पाकिस्तान में कोई सिख या हिंदू और क्रिश्चियन के लिए भी कोई इतना आसान नहीं है, ख़ासतौर पर बाहर से गया हुआ वो किसी आम गली मोहल्ले में
हम्म, हम्म, जी नहीं रह सकता, नहीं कर सकता,
घर लेके किराए पे, ठीक है, होटल में रह लेंगे, किसी के गेस्ट के तौर पर चले जाएंगे, हाँ नहीं, वो चूँकि एक सेलिब्रिटी के तौर पर आए,
खामोशी से आए खामोशी चले गए। फिर उनकी सिक्योरिटी भी होती है ना, उनके पीछे लोग भी देख रहे हो,
चली जाते, चर्चा उनको पता होता है लोगों ने, या दो दिन के लिए आए हैं, सर, सरदार जी आए हैं, ज़रा अच्छे लग रहे हैं, फिल्मों में देखा हुआ है, चले गए। ज़िंदगी ज़रा गुजार के दिखाएं वहाँ पे, ठीक है।
नहीं कर सकते, नहीं कर सकते।
जो वहाँ पे सिख और हिंदू बेचारे रह रहे हैं, अब हिंदू भी सिंध के कुछ इलाकों में रह गए हैं, लाहौर में तो एक हिंदू नहीं, शायद हिंदुओं का शहर था लाहौर।
उनकी तो पॉपुलेशन ही ख़त्म, एक्सटिंक्ट हो गए सर, एक्सटिंक्ट हो गए वो।
मुझे तो याद ही नहीं पड़ता कि कभी मैंने ज़िंदगी में लाहौर का रहने वाला कोई हिंदू लाहौर में देखा हो, जब मैं लाहौर में रहा।
हम्म हम्म जी
और अब तो कोई ख़बर आती ही नहीं कि कोई लाहौर में तो रहता, ठीक है।
सर, अब तो सिंध से भी ख़त्म कर दिए हैं, सिंध की औरतें ख़त्म कर दी हैं, कराची से ख़त्म कर दिए हैं,
कराची में कितने होते थे हिंदू, ठीक है, ठीक है। अब कुछ सिंध के कुछ पॉकेट्स रह गए हैं जहाँ पे हैं, ठीक है। रावलपिंडी में एक आध एक आध एक आध मंदिर रह गया, उसके बेचारे रखवाले और कोई दो चार फैमिलीज रह गई होंगी।
वहाँ पे इस्लाम फैल रहा है तेज़ी से।
तो मैं यही बात कहता हूँ कि वो जो बेचारे वहाँ पे जो बचे कुचे रह गए हैं, वो भी अपनी पॉकेट से निकल के मुआशरे में फैल के सहूलत के साथ रह नहीं सकते, ठीक है ना जी।
हम्म जी तो आप आके रह लें।
तो जो जो कनाडा से बड़े फैसिनेट कर रहे हैं यहाँ की सिख बरादरी या अमेरिका से कि जी बड़ा कोई बढ़िया काम कर दिया, तो मैं उनको कहता हूँ कि भैया फिर ज़रा एक ज़रा अपार्टमेंट किराए पे लेके अनारकली के बीच में या कराची सदर में या रावलपिंडी के राजा बाज़ार में ज़रा रह के दिखाएं फिर, ठीक है ना जी, कि कितनी नॉर्मल सोसाइटी है।
हम्म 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 जी जाके देखें, हम्म या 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 जी
तो ये वो एबनॉर्मल रवैया है जो एक्चुअली एग्जिस्ट करता है और उसकी वजह से पूरी सोसाइटी एबनॉर्मल हो चुकी हुई है।
जो कि एग्जिस्ट करता है जी, मतलब जो दिखता है वो असल नहीं है, जो पीछे है वो कहानी है।
हाँ ठीक है। अब वो सिद्धू साहब और ये लोग ये समझे कि जी हमें वो पाकिस्तान के टीवी एंकर बिठा के जो अच्छी अच्छी जो टीवी एंकरेसेस हैं वो वो बिठा के ग्लैमर बन रहा है, ओहो जी कमाल हो गई जी, हैं जी, और हमें कोई मतलब बड़े बड़े अच्छे खाने आ रहे हैं, बड़ी प्यार की जफियाँ पड़ रही हैं, ठीक है, घर और और अच्छों अच्छे अच्छे बंगलों में बड़े बड़े घरों में उनको ले जा के डिनर कराए जा रहे हैं।
हम्म हम्म ग्लैमर ग्लैमर के हम्म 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 सरफेस पे ही है जी,
तो ये पूरा पाकिस्तान ऐसा हो गया। तो ज़रा सिद्धू साहब को मैं ये, अच्छा किसी और को मैं चैलेंज नहीं करता, सिद्धू साहब को चैलेंज करता हूँ कि ज़रा लाहौर की अनारकली में अपना इंडिपेंडेंट अपार्टमेंट ले लेकर दिखाएं ज़रा, ठीक है ना जी, तो फिर फिर हम बात करेंगे।
ऐसा नहीं होता। हम्म चलो ठीक है, हम्म वाह हम्म जी
तो ये वो सिचुएशन है जो ग्राउंड रियलिटी है
हम्म
और बस यही है सूरत हाल।
तो सिद्धू भी रह जाएगा हैरान तो सिद्धू जाके दिखा पाकिस्तान। उन्हीं की ज़बान में मैंने शायरी कर दी है।
हाँ नहीं नहीं हाँ नहीं नहीं पाकिस्तान तो सिद्धू इसी तरह की शायरी करता है मैं बड़ा वैसे कायल हुआ आपने फिर भी सिद्धू से बेहतर शायरी कर ली। सिद्धू जो है ना वो अब पाकिस्तान में किसी किसी गली मोहल्ले में एक घर किराए पे लेके या ख़रीद के रह के दिखाए।
हाँ हाँ हाँ।
ठीक है ना जी ये सेलिब्रिटी के तौर पर जाना ज़रा कुछ और बात होती है।
असल में हम्म हम्म
ठीक है इमरान खान के यार के तौर पर भी ज़रा वो एक बंगला समनाबाद में लेकर रह के तो दिखाए सिद्धू कि उसको वहाँ की आवाम रहने देती है कि नहीं रहने
हम्म। इमरान खान का आपने ज़िक्र छेड़ इमरान खान का आपने ज़िक्र छेड़ दिया तो उन्होंने की उनकी मैं बात पे आ जाता हूँ। वो कोई एक ऐसा सुना वाक़या हुआ था न्यूयॉर्क में कौंसलेट में कहीं जहाँ उन्होंने कुछ ज़िक्र किया था फिर उसको वो एक छोटा सा आइसोलेटेड वाक़या था उसको इमरान खान लेके चढ़ गए। उससे कश्मीर से भी रिलेटेड मुझे आपसे बात करनी थी।
देखिए न्यूयॉर्क में इंडियन कॉन्सुलेट के अंदर एक छोटा सा निजी नौइयत का इवेंट हुआ, ठीक है, जिसमें एक इंडियन फ़िल्म मेकर हैं विवेक अग्नि
हाँ गैदरिंग थी उनकी। अग्निहोत्री।
अग्निहोत्री, वो आए हुए थे।
हम्म
वो तो उस पर उन्होंने ये एक बातचीत की वहाँ पे जो शुरका थे कि भाई जिस तरह कश्मीर में सूरत हाल है, जिस तरह उन्होंने तशबीह दी उसको इसराइल के साथ।
हम्म ठीक है।
उन्होंने कहा कि इसराइल ने इसी तरह जो टेररिस्ट एक्टिविस्ट है उनको रोका, तो कुछ हमें भी कुछ ऐसा करना होगा।
हम्म हम्म
अच्छा, इस पे एक एक ऑनलाइन एक पता नहीं मिडल ईस्ट आई समथिंग, उन्होंने एक कुछ छाप दिया।
ठीक है।
अब ये एक बिल्कुल अननोटिस ही और एक बात थी, लेकिन इमरान खान साहब वो हर मामले में कूद जाते।
वो हर मामले में कूद जाते हैं। हम्म
उन्होंने उस इवेंट पे एक ट्वीट कल दे मारा, फिर आरएसएस को ले आए, फिर इंडिया को कश्मीर को लेकर आए, फिर वही वही जो हीटेड लैंग्वेज है जो वो यूएनओ में करके आए थे वही उन्होंने फिर बरती।
हम्म अच्छा। इंडिया को इंडिया बैशिंग पे आ गए। हम्म हम्म। कोई ट्वीट की थी उन्होंने।
हाँ, ये ये कल ही ट्वीट की है जी, उस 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 ट्वीट को स्क्रीन पे देखें
देख लें उस ट्वीट को क्या कहते हैं कि shows the fascist mindset of the Indian government's RSS ideology that has continued the siege of Indian occupied Jammu Kashmir IOJK for over 100 days, subjecting Kashmiris to the worst violation of their human rights while the powerful countries remain silent because of the trading interest, their trading interest. यानी कि एक स्टेट का हेड, मदीने की रियासत का वाली, खलीफा, हम सब के बहुत प्यारे इमरान, हज़रत इमरानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह साहब ने ये ट्वीट दे मारी एक टोटली आइसोलेटेड छोटे से वाक़े पे, जो कि शायद कोई मीडिया का जर्नलिस्ट जवाब दे देता, इनफ होता।
जी। हाँ, वो इमरान खान साहब का क्या मौका चाहिए, और उससे क्या होगा कि वो जो चीज़ें जो हीट है वो मतलब ये बढ़ाते रहते हैं, ठीक है।
इंडिया को बैश करने के लिए उनको मौका चाहिए। हाँ। हाँ। तो इससे कश्मीर जीत जाएंगे, क्या होगा?
ना, कश्मीर तो खैर कभी भी इनके पास नहीं था और एब्सोल्युटली नहीं होगा।
ना था ना है ना होगा,
अब तो वो पाकिस्तान में जो कश्मीर है उसकी ही फ़िक्र करें, वैसे उसकी भी इन्हें कोई फ़िक्र नहीं रही, वो भी ये छोड़ने को ही तैयार हैं इनफैक्ट, मगर ज़ुबान अपनी बदलने को, हरकतें अपनी बदलने को ये तैयार नहीं होते, ठीक है।
वो भी चला जाना है। हाँ, वो भी चला जाना है। हम्म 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 हम्म
वो मतलब जिस जिस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है, जो बात ज़ेर बहस नहीं है, जो बात कहीं जिसका चर्चा नहीं है, कोई एक छोटा सा वाक़या न्यूयॉर्क में होता है, वो Prime Minister of Pakistan, head of the state, वो वो खुद का जवाब दे रहे हैं, ठीक है ना।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल, हम्म उसका जवाब दे रहे हैं। जी जी
तो इससे उनके माइंडसेट का पता चलता है।
जी।
और वो जो बात हम करतारपुर की कर रहे थे कि वो करतारपुर के हवाले से जो खादिम रिजवी ने जो कहा, सिखों को गंदगी से तशबीह दी, कोट अन कोट सैडली, ठीक है ना, तो ये वो आरएसएस को गंदगी से तशबीह दे देती है।
हम्म जी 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 उस पर तो हम इतनी बात कर चुके हैं कि ये ये लोग इनको इनकी समझ में भी नहीं आना जितनी इनकी तालीम है ना sir.
उनको ना आरएसएस का पता है कि वो है, है क्या। हाँ, वो तो खैर ऑफ कोर्स कर चुके,
I don't think they have the mind to digest this kind of high level.
वो समझ ही नहीं सकते, समझ नहीं चुके। इन इनकी खासतौर पर ये जो पाकिस्तान का माइंडसेट है, उनको तो समझ ही नहीं आ सकती ना कि मतलब आरएसएस का ही डायमेंशंस क्या है, ठीक है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
वो बस उन्होंने एक अपना एक माइंडसेट बनाया हुआ है, और जिस तरह खादिम रिजवी का माइंडसेट है उसी तरह इमरान खान का माइंडसेट है, उसी तरह पाकिस्तान के जो आर्मी के स्पोक्स पर्सन और उन जैसे लोगों का माइंडसेट है।
हाँ। बिल्कुल। तो ये टोटल अगर इन सबको जोड़ें तो this is mind tabulity, mind establishment, mind establishment जो है वो अब हमारी TAG TV की नई टर्मिनोलॉजी हम निकाल रहे हैं कि अगर if you really want to understand Pakistan then mind establishment को समझना बहुत ज़रूरी है।
mind establishment हम कहेंगे, ऐसा ही ऐसा ही कर
उस माइंड टैबलिशमेंट के कई फैक्शंस हैं, कई ग्रोह हैं, टारगेट एक ही है, उसको लीड जो है वो एक सेलिब्रिटी स्टेटस के उन्होंने पपेट को ला के बिठाया और वो पपेट जो है उसको हिट कर रहा है। तो वेरी स्ट्रॉन्ग मैसेज गोरा साहब आज के प्रोग्राम में गया है। अनलेस कि आपने कुछ ऐड करना है तो मैं इसको कंक्लूड करता हूँ।
नहीं नहीं, मेरा ख्याल है हमने
बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज गया है, बहुत क्लियर मैसेज गया है। I think आपको मेरे सिख भाइयों को, हिंदुस्तान के हिंदू को, हिंदुओं को समझ में आ गया होगा कि ये जो एक सोच, एक माइंड हमारे यहाँ ग्रो हो रहा है, ये एग्जिस्ट करता है और ये आज से नहीं एग्जिस्ट करता है, ये बहुत पहले से एग्जिस्ट करता है, लेकिन उस वक्त ये खुल के सामने नहीं आते थे क्योंकि इनके पुश्त पे, इनके पीछे, इनकी सपोर्ट के लिए कोई खड़े नहीं होते थे। सो बी वेयर कि ये अगर आप कोई ऐसा सोच रखते हैं, अगर कोई हाथ जोड़ने की बात कर रहे हैं, कोई गले लगने की बात कर रहे हैं, प्लीज़ उस दूसरे हाथ में छुपे हुए खंजर को ज़रूर देख लीजिएगा जो कि आपकी कमर में और आपके ही कंट्री मेंस की कमर में जाएगा। दूसरा मैसेज मुसलमानों के लिए है कि वहाँ जो हिंदुस्तान के मुसलमान हैं वो क्लियरली जान चुके हैं, देख चुके हैं, बार बार ये बात बताई जा चुकी है कि इस वक्त वहाँ के मुसलमान, पाकिस्तान का मुसलमान, चाहे वो बलूचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा में रहता हो, किन हालात में रह रहा है। मुत्तहिदा के एम क्यू एम के कायद अल्ताफ़ हुसैन बार बार अपना रोना रो चुके हैं, अपना किस्सा सुना चुके हैं, अपना सानिया, अपना गम पढ़ चुके हैं। और इसी तरह से मंजूर पश्तीन की बात कर लें, इसी तरह से आप बलूचिस्तान के डॉक्टर अल्लाह नज़र खलील खलील बलोच की बात कर लें, लाशें गिर रही हैं, लाशें उठाई जा रही हैं, लाशें हेलीकॉप्टर से गिराई जा रही हैं, ग्रेव मास ग्रेव्स बरामद होती हैं, लोग डिसअपियर्ड हैं। ये सब का सब वहाँ का मुसलमान भुगत रहा है। पाकिस्तान का जो वो 20 करोड़ ताकतवर इस्लाम का किला, उसका मुसलमान भुगत रहा है। तो जो हिंदुस्तान के मेरे मुसलमान भाइयों, ओवैसी साहब समेत, इस बात को समझो कि आप बड़े सेट हो, खुश हो, हैप्पी हो, उस मुल्क को, उस स्टेट को मजबूत करो। आपस में डेमोक्रेटिकली, डिप्लोमेटिकली जो भी आपके इख्तलाफात हैं वो ज़रूर रखिए। एक हेल्दी जमहूरी माशरे में ऐसा ही होता है, लेकिन you are far better than what is going on on the other side of the border. यहीं तक हमारा प्रोग्राम था। स्टे ट्यून, हम अगली एपिसोड जल्दी लेकर आएंगे। जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। Have a great evening.